स्वागत करता हूं आप सभी को आज के इस न्यू वीडियो में। देखिए साथियों, सातवीं चरण शिक्षक बहाली आप सभी को पता है कि ऑनलाइन तरीके से होने वाली है। साथ में ऑनलाइन के साथ साथ सेंट्रलाइज्ड प्रक्रिया भी अपनाई जाएगी। तो साथियों, इस सेंट्रलाइज प्रक्रिया में अभ्यर्थियों को क्या क्या लाभ होने वाला है और क्या नुकसान होगा, और इसमें हम साथ में यह भी जानेंगे कि अभ्यर्थियों का बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि सेंट्रलाइज्ड प्रक्रिया में अगर केवल एक आवेदन लिया जाएगा तो अभ्यर्थी अपना जॉब सिक्योर मान सकते हैं या नहीं। ऐसे में अभ्यर्थी द्वारा बहुत सारा सवाल पूछा जा रहा है कि सेंट्रलाइज प्रक्रिया किस तरह अपनाई जाएगी, इसका प्रोसेस क्या होगा। चलिए साथियों, हम बताते हैं आपको इस वीडियो में कि सेंट्रलाइज प्रक्रिया का प्रोसेस क्या रहेगा। आप वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ सके। अगर आप आज वीडियो को थोड़ा भी स्किप करते हैं तो आपको संपूर्ण जानकारी मिलने में थोड़ी सी कठिनाई हो सकती है। चलिए देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप अगर नए दर्शक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको हर एक छोटी बड़ी अपडेट टाइम पर मिलती रहे सातवीं चरण शिक्षक बहाली से संबंधित। चलिए अब समझते हैं स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रक्रिया को। चलिए देखिए। देखिए साथियों, शिक्षा विभाग के नए नियमावली के आधार पर शिक्षा विभाग ने साफ कर दिया कि नियुक्ति की प्रक्रिया को अभ्यर्थियों के अनुकूल बनाने हेतु प्रशासी विभाग द्वारा वेब पोर्टल मतलब सॉफ्टवेयर बनाकर नियोजन इकाई की स्वायत्तता बरकरार रखते हुए उक्त नियुक्ति प्रक्रिया में परिवर्तन किया जा सकता है। इसको आसान भाषा में बोले तो शिक्षा विभाग के द्वारा एक वेब पोर्टल का निर्माण किया जाएगा जिसमें अभ्यर्थी अपना फॉर्म फिलअप करेंगे। उसके बाद शिक्षा विभाग के द्वारा हो सकता है इसमें सेंट्रलाइज प्रक्रिया अपनाई जा सकती है। तो साथियों, चलिए हम पहले देखते हैं कि सेंट्रलाइज प्रक्रिया में अभ्यर्थियों को क्या-क्या फ़ायदा होने वाला है। इसके बाद अगले कड़ी में हम बात करेंगे कि सेंट्रलाइज प्रक्रिया कैसे होगा, इसका प्रोसेस क्या रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे कि सेंट्रलाइज प्रक्रिया में आपको क्या-क्या नुकसान होने वाला है। देखिए, जैसा कि आप देख रहे हैं आपके सामने में यह नियमावली नया वाला है, बीस आठ दो हज़ार बीस को पब्लिश किया गया था। चलिए देखते हैं कि centralization में आपको क्या-क्या फ़ायदा मिलने वाला है, क्या बेनिफिट्स रहेगा आपको। देखिए, जैसा कि हम आपके सामने में एक पेज पर लिख करके स्कैन करके आपके सामने में दिखा रहे हैं। टाइम नहीं रहा कि हम ज़्यादा टाइपिंग कर सके इसको, तो इसको थोड़ा सा आप मैनेज कीजिएगा। तो साथियों, आपको बता दें कि centralization प्रक्रिया में सबसे पहले जो बात होगी वो online apply. Online apply, इससे आपको यह फ़ायदा मिलेगा कि आपको कई नियोजन इकाई में जाकर अलग-अलग जगह पर जाकर अप्लाई नहीं करना पड़ेगा। आप घर बैठे ही कहीं पर भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और आगे है, इसमें आपका समय की बचत के साथ-साथ आपका पैसा भी ज़्यादा खर्च नहीं होगा।
आपको हम पैसा का इसी कारण बात करते हैं साथियों, आपको पता होना चाहिए कि आपके जो भी फ्रेंड्स होंगे जो छठे चरण नियोजन में होंगे उसको दस हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपया तक केवल फॉर्म अप्लाई करने में खर्च आया था। उसके बाद समय का बचत होगा। समय का बचत होने से आपको यह बेनिफिट्स मिलेगा कि जो बहाली प्रक्रिया होगी वह ज़्यादा लंबी नहीं चलेगी। इससे आपको काउंसलिंग का फेज जो चरण होता है वह भी कम होगा, क्योंकि प्रक्रिया सारा का सारा साफ सुथरी रहेगी तो इसमें कोई फर्जीवाड़ा भी नहीं होगा। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं कि आपका जो डॉक्यूमेंट्स होगा वह हो सकता है कि ऑनलाइन प्रक्रिया में स्कैन कर कर अपलोड करने के लिए मांगा जाएगा, जिससे क्या होगा कि आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे, उससे विभाग को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करने में सुविधा होगी। और आगे जो ऑनलाइन प्रक्रिया में आपको सभी का जो डिटेल्स है वो आसानी से चेक कर सकते हैं, जिससे यह होगा कि कौन अभ्यर्थी फर्जी है, है ना, कौन असली है, यह सामने में पारदर्शी तरीके से पता चल सकता है। आगे देखिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी आसानी से हो सकेगा। उसके बाद किस ज़िला में कितना फॉर्म फिल किया गया है अभ्यर्थियों को जानने में सुविधा होगा। देखिए साथियों, सेंट्रलाइज प्रक्रिया में अगर एक आवेदन लिया जाएगा तो अभ्यर्थियों को क्या-क्या नुकसान होगा इससे, इसकी चर्चा हम वीडियो के लास्ट में करेंगे। इससे पहले हम आपको बता दें कि सेंट्रलाइज प्रक्रिया प्रोसेस कैसे अपनाया जाएगा। इसको समझने के लिए आपको ओल्ड प्रोसेस जाना पड़ेगा, क्या सिक्स्थ फेज में कैसी प्रक्रिया अपनाई गई थी। हमको पता है कि आप इसके बारे में बखूबी जानते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा समझ लीजिए कि यह प्रक्रिया जो सिक्स्थ फेज की थी वो ऑनलाइन हुई थी। उसके बाद सभी जिला में घूम घूम कर अभ्यर्थी अप्लाई किए थे। इससे समय का बचत तो नहीं हुआ, समय बहुत ही अधिक लगा। इससे यह हुआ कि मेरिट लिस्ट निर्माण में बहुत ही देरी आई और प्रक्रिया जो है दो साल तक चली छठे चरण की। आगे है, उसके बाद जब मेरिट लिस्ट का निर्माण हो गया, उसके बाद काउंसलिंग प्रक्रिया अपनाई गई जो अभी तक चार तीन फेज में हुई और चौथा चरण होने वाला है। उसके बाद सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन हुआ, फिर नियुक्ति पत्र वितरण किया गया और आगे विद्यालय आवंटन किया गया और योगदान दे दिया गया। चलिए अब हम तुरंत समझते हैं कि सेंट्रलाइज क्या है और इसकी प्रक्रिया कैसे होगी। साथियों, आपके सामने एक डायग्राम है, इसको थोड़ा सा माइंड में आ, रख लीजिए, इसको माइंड में इसको थोड़ा सा फिट कीजिए इस डायग्राम को। देखिए आपके सामने जैसा कि बीच में दिख रहा होगा एक वेब पोर्टल। मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक वेब पोर्टल का निर्माण किया जाएगा जिसमें अभ्यर्थी फॉर्म फिलअप करेंगे। इसमें क्या होगा कि अभ्यर्थी विभिन्न विभिन्न जगह से अपना फॉर्म फिलअप करेंगे। जैसे कि हो सकता है कि अड़तीसों ज़िले से अभ्यर्थी फॉर्म फिलअप करेंगे और इसमें फॉर्म फिलअप करने के लिए अगर अभ्यर्थियों को एक आवेदन देने का मौका मिला तो क्या अभ्यर्थी का जॉब सिक्योर माना जा सकता है या नहीं? तो साथियों, आपको हम बता दें कि देखिए, centralization प्रोसेस, प्रोसेस में सिंगल फॉर्म अप्लाई तो होगा, उसके बाद हो सकता है कि multiple district choice, multiple district choice, इसको आप पुनः देखें, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट चॉइस मतलब एक से अधिक जिला का चुनाव करने के लिए ऑप्शन दिया जाएगा। जब एक से अधिक जिला का चुनाव करने के लिए आपको ऑप्शन दिया जाता है तो हो सकता है कि आपको चार या पाँच जिला का ऑप्शन दिया जाएगा। यह तो नहीं होगा कि पूरे अड़तीसों डिस्ट्रिक्ट में आप, है ना, एक एक क्लिक में फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, ऐसा होगा तो फिर वही गैदरिंग हो जाएगा। वैसे भी अभ्यर्थी ऑफलाइन में भी पाँच से छः डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई किए थे फॉर्म, तो अगर चार से पाँच डिस्ट्रिक्ट का अप्लाई करने का ऑप्शन दिया जाता है तो बेनिफिट्स होगा हमारे लिए कि एक बार में ही हम पूरा का पूरा अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद इसका क्या नुकसान होने वाला आपको हम बताते हैं। अगर देखिए आपको मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट चॉइस का ऑप्शन नहीं दिया जाता है तो यह आपके लिए नुकसान साबित कर सकता है, क्योंकि हो सकता है कि आप अगर मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई करते हैं या सुपौल डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई करते हैं तो हो सकता है कि आपसे अधिक अंक वाले अभ्यर्थी उस डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई किए होंगे और निश्चित रूप से ऐसा होगा ही। तो इससे यह होगा कि आप का जो मेधा सूची में आपका क्रम संख्या होगा वह बहुत ही नीचे चले जाएगा और इससे यह होगा कि उस डिस्ट्रिक्ट में जितना सीट रहेगा उससे अधिक अभ्यर्थी चले जाएंगे और आपका चयन नहीं हो पाएगा, तो यही नुकसान होगा। चलिए अब आगे देखते हैं मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट चॉइस के बाद। मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट चॉइस करने के बाद आप फॉर्म पूरा का पूरा सबमिट कर देंगे, आपका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। फिर आगे जब पूरा का पूरा फॉर्म अप्लाई करने का डेट खत्म हो जाएगा उसके बाद आपको पता है कि काउंसलिंग की प्रक्रिया स्टार्ट होगी। फिर काउंसलिंग की प्रक्रिया का डेट आएगा, जब भी आपका डेट आएगा उस डेट में आप काउंसलिंग करवाएंगे। फिर काउंसलिंग के बाद आपको पता है कि काउंसलिंग के समय ही आपका सर्टिफिकेट जब्त कर लिया जाएगा, फिर सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए जाएगा और आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। फिर आगे की जो प्रक्रिया होगी वह विद्यालय आवंटन की होगी। फिर विद्यालय आवंटन के बाद आपका योगदान ले लिया जाएगा। साथियों आपको बता दें कि इसमें जो काउंसलिंग प्रक्रिया होगी वह हूबहू पहले की तरह ही सिक्स्थ फेज की तरह ही होगी, है ना, जैसा पहले हुआ था। चलिए साथियों आगे देखते हैं कि centralization से और भी कुछ जो हानि है, नुकसान है, होने वाला है, उसको भी देख लेते हैं।
देखिए साथियों, मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट चॉइस का ऑप्शन नहीं दिया जाता है तो आपको पता होगा कि आपको कितना हानि होने वाला है, कितना नुकसान होने वाला है, यह तो आप समझ ही गए। फिर आगे अगर सर्वर डाउन रहती है तो आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हो सकता है। हो सकता है कि जब तक लास्ट डेट होगी फॉर्म फिलअप करने की, अगर उस लास्ट डेट के एक दिन पहले आप फॉर्म फिलअप कर रहे होते हैं और आपका फॉर्म सबमिट नहीं होता है तो आपका उस डिस्ट्रिक्ट में फॉर्म अप्लाई नहीं होगा। यह आपके लिए है ना नुकसान ही होगा। साथियों, आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। इतना के बाद भी आपको अगर कुछ डाउट है
तो आपके लिए कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप निश्चित रूप से कमेंट करें, क्वेश्चन करें, हम उसका जवाब निश्चित तौर पर देंगे। तो साथियों चलिए, वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, एक छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि यह जानकारी सभी को मिल सके। और चैनल पर न्यू है तो एक बार मैं फिर से बता रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपको जितनी भी छोटी बड़ी अपडेट होती है सातवीं चरण शिक्षक बहाली से रिलेटेड आप तक पहले पहुँच सके। चलिए साथियों, अभी तक वीडियो में बने हैं तो thanks for watching, please subscribe my channel for the latest update.